Hello friends, welcome all of you in quality and facts. दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपके सामने मैं लेके आया हूँ Himachal Pradesh public service commission की एक नोटिफिकेशन, जिसमें हिमाचल प्रदेश के अंदर पीजीटी की जो पोस्ट निकली है उसके बारे में यहाँ पे मैं डिस्कशन करने वाला हूँ। और यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट्स, नोटिफिकेशन और क्राइटेरिया, एलिजिबिलिटी सब कुछ डिस्कस करूँगा। और साथ में जो इसका बी पार्ट रहेगा वीडियो का, इसी वीडियो में जो रहेगा उसमें मैं बताऊंगा किस तरीके से आप अपनी स्टडी को साइंटिफिकली कर सकते हैं, जिससे आपको 100% आउटकम मिलेगा, 100% सक्सेस आपको उसमें मिलेगी। तो सबसे पहले शुरू कर लेते हैं, ये जो पीजीटी है इसके लिए कौन एलिजिबल है और कौन-कौन इसके लिए अप्लाई कर सकता है। तो सबसे पहले देखिए, ये जो पोस्ट निकली है, ये जो नोटिफाई की है, ये 11/10/2023 को, और ये नोटिफिकेशन निकली है 17/10/2023 को। और फॉर्म फिल करने की जो लास्ट डेट है वो है 13 नवंबर 2023। 13 नवंबर 2023 12 बजे तक आप इसको फिल कर सकते हैं। और यहाँ पे इंपॉर्टेंट है Political Science की अगर हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, टोटल 102, 102 पोस्ट निकली है, जो कि बहुत ज़्यादा है हिमाचल के हिसाब से। और ये political science class 3 contract basis, तो कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे कोई ज़्यादा नहीं है, 2-3 साल का कॉन्ट्रैक्ट रहता है, तो एक हिसाब से ये रेगुलर है कॉन्ट्रैक्ट। यहाँ पे आप ज़्यादा कंफ्यूज आपने नहीं होना है। अब यहाँ पे the candidate shall be eligible for appointment if he she has passed his matriculation and 10+2 from any school institution situated within Himachal Pradesh, provided that this condition shall not apply to bona fide Himachal. इस पॉइंट से आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि ये जो पोस्ट, पोस्ट निकली है पीजीटी की, इसके लिए केवल और केवल हिमाचल बोनाफाइड या फिर ऐसे कैंडिडेट जिनका टेंथ या टेन प्लस टू हिमाचल प्रदेश के किसी स्कूल या इंस्टीट्यूशन से हुई है। तो अगर पंजाब वाले फिल करना चाहे तो वो इसे फिल नहीं कर सकते हैं अगर उन्होंने हिमाचल के किसी टेंथ या टेन प्लस टू, आ, किसी स्कूल से नहीं की है। तो ये पॉइंट यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट था अदर स्टेट वालों के लिए। तो अदर स्टेट वाले यहाँ पे ना के बराबर आएंगे क्योंकि टेंथ और टेन प्लस टू मैक्सिमम का यहाँ से नहीं है। और दूसरी बात ये भी है कि अगर कोई हिमाचली बोनाफाइड है, हिमाचल का रहने वाला है, यहाँ का स्थायी निवासी है, लेकिन उसने टेंथ और टेन प्लस टू पंजाब, हरियाणा या फिर कहीं से भी इंडिया में की है, तो वो, वो इसके लिए एलिजिबल है क्योंकि वो बोनाफाइड हिमाचल है।
अब यहाँ पे देखते हैं लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स, आपके लिए इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स। मैट्रिकुलेशन का जो डॉक्यूमेंट है वो एज प्रूफ के लिए इंपॉर्टेंट है, प्लस टू का certificate, degree certificate along with marksheet. Degree कौन सी, एक तो बैचलर डिग्री आपकी, ठीक है, bachelor degree in education, BEd का सर्टिफिकेट भी आपके पास होना चाहिए जो मार्क्स सर्टिफिकेट होता है, और डिग्री भी आपके पास होनी चाहिए, और वैलिड कैटेगरी सर्टिफिकेट भी होना चाहिए अगर आप किसी कैटेगरी से, आ, बिलोंग करते हैं जिससे आप फिल करना चाहते हैं। इसके साथ साथ आपको एमए का सर्टिफिकेट प्लस डिग्री, ये दोनों चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। तो इस चीज़ को आप पहले इंश्योर कर लीजिए कि आपका एमए का रिजल्ट आया है या नहीं आया है। तो कुछ लोगों की ये क्वेरी थी, सर एमए फाइनल ईयर का हमने एग्ज़ाम दिया है बट अभी रिजल्ट नहीं आया है, क्या हम एलिजिबल हैं? तो आप एलिजिबल नहीं हैं इसके लिए क्योंकि आपका एमए का अभी तक रिजल्ट नहीं आया है। तो जब आपकी डॉक्यूमेंटेशन होगी आने वाले टाइम में, आप फॉर एग्जांपल आप पेपर दे देते हैं लेकिन डॉक्यूमेंटेशन जब आपकी होगी तो वहाँ पे डेट्स देखी जाएगी, वो भी आपको मैं आगे बताऊंगा। और कुछ लोगों का ये भी, अ, क्वेरी थी कि हमने बीएड का फाइनल ईयर का एग्ज़ाम दिया है बट उसका रिजल्ट नहीं आया है। तो दोनों में यहाँ पे क्या है, दोनों यहाँ पे नहीं दे सकते हैं। कमीशन से भी मैंने बात की इस, अ, रिगार्डिंग कि कुछ हो सकता है। कुछ कैंडिडेट ऐसे भी थे जो हाई कोर्ट को अप्रोच करने की कोशिश कर रहे थे कि हम लोग, अ, अ, भी इस एग्ज़ाम को देना चाहते हैं, हम लोगों का, अ, ये जो रिजल्ट है उसे डिक्लेयर किया जाए। तो यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है, अ, जब हमने इंस्टीट्यूशन से बात की, एचपीयू से बात की, तो उन्होंने ये कहा चलो ठीक है कोई बात नहीं, आपका एमए का रिजल्ट आ जाता है, आपको प्रोविजनल हम रिजल्ट दे देंगे, लेकिन आपकी जो डिग्री है, डिग्री आपको एकदम नहीं मिलेगी, उसमें कम से कम आपको 15 से 20 दिन तो डिग्री में लगेंगे एमए के रिजल्ट के बाद। लेकिन जब आपकी डॉक्यूमेंटेशन होगी, डॉक्यूमेंटेशन के अंदर जो डिग्री होगी, डिग्री आपकी कब से पहले होनी चाहिए, डिग्री आपकी 13 नवंबर से पहले की होनी चाहिए। 13 नवंबर 2023 से पहले आपकी डिग्री होनी चाहिए। लेकिन अगर आप, आपका रिजल्ट आ भी जाता है तो, तो भी आप उसके लिए एलिजिबल नहीं है। लेकिन हाँ, ये एक पॉइंट यहाँ पे मैं आपको बता सकता हूँ कि आप अगर एक्सपीरियंस के लिए पेपर देना चाहते हैं वो आप दे सकते हैं, लेकिन डॉक्यूमेंटेशन में वो आपको बाहर कर देंगे। तो ये, आ, बड़ी चीज़ थी जो काफ़ी लोग क्वेश्चन पूछ रहे थे कि क्या हम एलिजिबल है या नहीं। तो टोटल 102 पोस्ट है और पे स्केल की अगर बात करें तो लेवल 12 यहाँ पे पे स्केल का है और 43,000 टू 1,36,000 इसकी सैलरी है। तो बहुत ही अच्छी सैलरी यहाँ पे आपको मिलने वाली है।
एलिजिबिलिटी कंडीशन, ये चीज़ यहाँ पे, ये पॉइंट आपने बिल्कुल ध्यान में रखना है। और आप कमीशन में भी अगर बात करते हैं तो कमीशन में भी आपको सेम, अ, अ, यही आंसर दिया जाएगा या फिर, अ, कि हम एलिजिबल है या नहीं। The date of determining the eligibility of all candidate in terms of essential qualification, experience, etc., if any, shall be reckoned as on the closing date of submission of online recruitment application through online recruitment, uh, portal. बहुत सिंपल शब्दों में इन्होंने लिखा है यहाँ पे कि आपकी जो एलिजिबिलिटी, जो क्राइटेरिया है, आपकी जो एलिजिबिलिटी है, वो आपकी जो डिग्री है, आपकी जो क्वालिफिकेशन है, आपकी जो एक्सपीरियंस है, वो कब की होनी चाहिए। ये जो आपकी क्लोजिंग डेट होती है जो कि 13 नवंबर 2023 है, उससे पहले आपके पास सारी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपका रिजल्ट 14 नवंबर को आया और आपने 13 नवंबर को टेंटेटिव भर दिया कि हाँ मेरी बीएड क्लियर है या फिर मेरी एमए क्लियर है, वो यहाँ पे नहीं चलने वाला है। अब चलते हैं आगे। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ही आपको मैं यहाँ पे बता रहा हूँ, बाकी पॉइंट्स तो आप सभी लोगों को पता है। एक चीज़ यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये है, the candidate having master degree in public administration are also eligible for the post of lecturer school new in political science subject. अगर पब्लिक एड से भी आपकी मास्टर है, आपकी बीएड है और पब्लिक एड में अगर आपकी मास्टर है तो आप Political Science सब्जेक्ट से पीजीटी बन सकते हैं। ये इंपॉर्टेंट नोट यहाँ पे दिया गया है। कैसे अप्लाई करना है, वो ऑनलाइन मोड से आपने अप्लाई करना है, वो सिंपल है। Application without scanned latest photograph और signature of the candidate shall be rejected straight way. अगर कोई लेटेस्ट फोटोग्राफ या साइन अपलोड नहीं करता है तो वो रिजेक्ट किया जाएगा। फीस की बात करें, जनरल कैंडिडेट के जो मेल्स हैं उन, उनके लिए 400 और अदर जो रिजर्व कैंडिडेट है, मेल कैंडिडेट है, उनके लिए फ़ी 100 है, एक्स सर्विसमैन के लिए जीरो फी, और फीमेल जो कैंडिडेट है वो किसी भी कैटेगरी के हैं उन्हें एग्जम्पशन मिली है, यानी उन्हें उनसे कोई भी फीस नहीं ली जाएगी। ये लगभग हर एग्जाम में है HP PSC के कि फीमेल कैंडिडेट से कोई भी फी नहीं ली जाती। ओके, आगे इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि अभी, अ, न्यू, अ, चीज़ है जो कि मेंशन हुई है। अब HP PSC दो पेपर लेगा, पेपर 1 एंड पेपर 2।
पेपर वन जो रहेगा वो क्वालिफाइंग नेचर का रहेगा, इसमें केवल आपको 35% मार्क्स लेने हैं और ये क्वालिफाइंग है। अगर आपके 35 आते हैं, 40 आते हैं, आपके 60% आते हैं, 80% आते हैं, उससे कोई भी मैटर नहीं है। आपके मिनिमम 35% अगर आ गए तो आप पेपर टू जो आपका है, पेपर टू के मार्क्स आपके काउंट किए जाएँगे या फिर पेपर टू का मेरिट बनाई जाएगी। हालाँकि पेपर दोनों इकट्ठे होंगे, मॉर्निंग सेशन में पेपर वन होगा, इवनिंग सेशन में आपका पेपर टू होगा, लेकिन जिस कैंडिडेट के पेपर वन में 35% नहीं बनते हैं उस कैंडिडेट को क्या है, उस कैंडिडेट को रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा डिस्टर्बेंस हो रही है हम लोगों को। ओके डन, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, अगर आपके पेपर वन में 35% या उससे ज़्यादा अगर आते हैं तभी आपके पेपर टू के मार्क्स काउंट किए जाएँगे। तो पेपर वन हो या पेपर टू हो, दोनों ऑब्जेक्टिव टाइप है, दोनों ऑब्जेक्टिव टाइप है, पेपर वन भी और पेपर टू भी। यहाँ पे जो सब्जेक्ट एप्टीट्यूड टेस्ट दिया गया है ये भी ऑब्जेक्टिव टाइप होगा। पेपर वन जो रहेगा हंड्रेड मार्क्स का रहेगा और पेपर टू जो रहेगा आपका, पेपर टू ये भी आपका हंड्रेड मार्क्स का रहेगा। और यहाँ पे देखिए हंड्रेड मार्क्स का है पेपर वन भी और पेपर टू भी हंड्रेड मार्क्स का है, लेकिन पेपर वन के मार्क्स फाइनल मेरिट के लिए काउंट नहीं होंगे, ये सिर्फ एलिजिबिलिटी के लिए है कि आप क्वालिफाई कर गए हैं। पेपर टू जो आपका रहेगा, पेपर टू ये आपका एक ही सेशन में होगा, इवनिंग सेशन में होगा, एक ही स्लॉट में होगा। और हाँ, इसमें जो टेक ऑफ रहेगा, रेशो जो रहेगा वो रहेगा वन इज टू टू. अगर आपकी छः से ज़्यादा पोस्ट निकली है तो छः से ज़्यादा ही निकली है, इसका मतलब है एक पोस्ट के लिए कितने, दो कैंडिडेट बुलाए जाएँगे, एक पोस्ट के लिए दो कैंडिडेट बुलाए जाएँगे। अब बात करते हैं पेपर वन की यहाँ पे कि पेपर वन में क्या आएगा और किस तरीके से उसको अप्रोच करना है। Paper one general knowledge of Himachal Pradesh thirty marks, general knowledge of national and international affair thirty marks, general knowledge of Hindi language twenty marks और general knowledge of English language twenty marks. Total hundred marks का है, साठ नंबर का आपसे जीके पूछा जाएगा और चालीस नंबर का आपसे क्या है, लैंग्वेज के बारे में आपसे पूछा जाएगा। तो लैंग्वेज से किस तरीके के क्वेश्चन आएँगे, हिंदी से किस तरीके के क्वेश्चन आएँगे, इंग्लिश से किस तरीके के क्वेश्चन आएँगे, उसके लिए आपके लिए एक ही सजेशन है, आप असिस्टेंट प्रोफेसर के जो पेपर्स हैं उस, उनको देख लीजिए, लगभग उसी तरीके का पैटर्न इसमें रहने वाला है। अब यहाँ पे बात करते हैं कि हिंदी और इंग्लिश, हिंदी और इंग्लिश को कैसे अप्रोच किया जाए, तो मैं आपको यहाँ पे थोड़ा सा पिक्चर दिखाना चाहता हूँ, बुक्स दिखाना चाहता हूँ, जो बुक्स मैंने पढ़ी और मुझे लगता है कि दोनों बुक्स क्या है काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए हैं। इंग्लिश ग्रामर और हिंदी ग्रामर दोनों एच जी पब्लिकेशन की है और दोनों बहुत ही बढ़िया किताबें हैं। इनसे अगर आप स्टडी करते हैं तो आप अच्छे से क्वालिफाई कर, कर जाएंगे इस पेपर को। सिर्फ क्वालिफाई नेचर का है और तो आराम से इसको आप क्वालिफाई कर सकते हैं। तो ये किताबें I hope आपने देख ली होगी। अब यहाँ पे आ, बात करते हैं कि ये तो ठीक है हिंदी इंग्लिश के लिए हो गई, लेकिन हमने अब नेशनल और इंटरनेशनल जो अफेयर्स हैं उनके लिए हमने क्या करना है, उन्हें कैसे अप्रोच हम करें। सॉरी, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं। अब अगर आपको डिटेल्ड वीडियो इसके ऊपर चाहिए हिंदी ग्रामर के ऊपर या इंग्लिश ग्रामर के ऊपर कि कैसे इन अलग अलग करके अगर इनके ऊपर वीडियो बनानी है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे लिख सकते हैं। और साथ में मेरा क्वालिटी एंड फैक्ट्स एप्लीकेशन के ऊपर कोर्स भी चल रहा है, तो वहाँ पे हालांकि वो पेपर वन पेपर टू से रिलेटेड मैक्सिमम कोर्स है, पूरा पेपर वहाँ पे कवर किया गया है, आ, लेकिन पेपर वन से रिलेटेड भी मैं आपको काफ़ी हेल्प कर सकता हूँ इसमें। तो सबसे पहले ये देखिए, ये आपको समझ आ गया इंग्लिश और हिंदी के लिए आपने कौन सी बुक देखनी है। और ये बुक्स अगर आपने अच्छे से स्टडी कर ली, एक बार भी अच्छे से समझ लिया आपने, तो बाहर जाने की आपको कहीं भी ज़रूरत नहीं है। अब जो general knowledge of Himachal Pradesh है, ये जनरल नॉलेज है। यहाँ से ज्योग्राफी से भी क्वेश्चन आएंगे, हिस्ट्री से भी क्वेश्चन आएंगे, यहाँ करंट से भी क्वेश्चन आ सकते हैं। लाइक हिमाचल प्रदेश का जो विधानसभा है उसका स्पीकर कौन है, कैबिनेट मिनिस्टर के बारे में पूछ सकते हैं, कई प्रकार के क्वेश्चन रहते हैं हिमाचल से रिलेटेड। तो हिमाचल हिस्ट्री थोड़ा टफ है, बाकी बहुत ज़्यादा ईजी है। और यहाँ मैं गारंटीड आपसे कह सकता हूँ, अगर आपने एक बार भी आ, भलोखरा को अच्छे से पढ़ लिया या फिर आकाश को भी अच्छे से पढ़ लिया, दोनों में कोई ज़्यादा अंतर नहीं है, आ, तो दोनों में मैं ये कह सकता हूँ कि आप यहाँ पे तीस में से बीस क्वेश्चंस इजीली ठीक कर सकते हैं। अब general knowledge of national and international affair, ये बहुत बड़ा टॉपिक है। इसमें आपने क्या करना है, डेली आपने एक न्यूज़पेपर पढ़ना है। आप कोई भी पढ़ो, मैं नहीं बोलूँगा कि द हिंदू पढ़ो, द ट्रिब्यून पढ़ो, इंग्लिश ही पढ़ो, हिंदी भी आप पढ़ सकते हैं। आप दैनिक जागरण पढ़ सकते हैं, अमर उजाला पढ़ सकते हैं, आपको ताकि नेशनल और इंटरनेशनल अफेयर के बारे में थोड़ा बहुत आइडिया लगे, ठीक है। और इसके साथ आप मैगजीन ले सकते हैं, प्रतियोगिता दर्पण आप ले सकते हैं, प्रतियोगिता साहित्य किताब आती है, सॉरी मैगजीन आती है या समसामयिकी महासागर, कोई भी मैगजीन, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि स्पेसिफिक मैगजीन आप लो, लगभग सभी मैगजीन्स में करंट अफेयर को डिस्क्राइब किया होता है और एक जैसा होता है, उसमें ज़्यादा कोई अंतर नहीं है। तो एक मैगजीन आपने ज़रूर देखनी है अगर आप न्यूज़पेपर डेली बेसिस पे नहीं पढ़ रहे हैं तो मैगजीन आपको यहाँ पे हेल्प कर सकती है नेशनल और इंटरनेशनल अफेयर के लिए। तो ये पेपर वन से रिलेटेड था। पेपर वन को डिटेल में यहाँ पे हम अभी आपको बताएँगे कि किस तरीके से आपने स्टडी इसकी करनी है। अब देखिए यहाँ पे नीचे आप देखिए नोट के अंदर दिया है, in case of bilingual question, अगर बायलिंगुअल क्वेश्चन है और हिंदी वाला और इंग्लिश वाले में डिस्प्यूट होता है तो इंग्लिश को करेक्ट माना जाएगा। तो जब भी आप पेपर दे रहे होते हैं दोनों लैंग्वेज को एक बार देखने की कोशिश करें, हिंदी क्वेश्चन को भी और इंग्लिश को भी। और यहाँ पे एक नई चीज़ इंट्रोड्यूस की है, ये की है, पहले चार ऑप्शन होते थे ए बी सी डी, लेकिन अब एक पांचवा ऑप्शन दिया है ऑप्शन ई, ठीक है, इस तरीके से, और यह है ऑप्शन ई। तो यहाँ पे क्या है, अगर आप किसी क्वेश्चन को छोड़ना चाहते हैं, आपको लगता है कि मुझे आता ही नहीं है और इसका आंसर मैं नहीं देना चाहता हूँ या चाहती हूँ, क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग भी है, तो अगर कोई क्वेश्चन आप छोड़ना चाहते हैं तो ई को आपको क्या है, डार्कन करना पड़ेगा, उसे आप, आपको क्या है, सिलेक्ट करना पड़ेगा। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो भी आपको पेनल्टी लगेगी। कितनी पेनल्टी लगेगी? 0.25, एक चौथाई नंबर आपके काट दिए जाएँगे। इसका मतलब है आप कोई भी क्वेश्चन ब्लैंक नहीं छोड़ सकते हैं। यहाँ पे वन फोर्थ, वन फोर्थ क्या है, नेगेटिव मार्किंग है। और दोस्तों नेगेटिव मार्किंग से कैसे बचना है इसके बारे में डिटेल वीडियो मैं अपने कोर्स के अंदर आपको प्रोवाइड कर दूँगा। तो जिन स्टूडेंट्स ने कोर्स परचेज किया है वो आ, कुछ दिन का वेट करें, तीन चार या पाँच दिन, उसके बाद आपको वहाँ पे डिटेल्ड जो आ, आपका कोर्स का एक तरीके से आप कह सकते हैं किस तरीके से आपने उसको शुरू करना है, किस तरीके से आपने स्टडी करनी है, वो वहाँ पे आपको मिल जाएगा। और आने वाले टाइम में किस तरीके से आपने अपनी स्टडी को इवेल्युएट करना है उसके बारे में भी आपको वहाँ पे डिटेल में इंफॉर्मेशन मिलती रहेगी। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पे क्या था, चीज़ें थी जो हमने यहाँ पे देख ली। अब सिलेक्शन प्रोसेस में क्या है, पहले स्क्रीनिंग होगा, फिर डॉक्यूमेंटेशन या फिर वेरिफिकेशन ऑफ डॉक्यूमेंट होगा। तो यहाँ पे नीचे सिलेबस के बारे में यहाँ पे दिया है, detailed syllabus will be uploaded on the official website of the commission shortly for which link will be provided. तो ये कह रहे हैं कि डिटेल्ड जो सिलेबस सिलेबस है आपके सब्जेक्ट का, वो जल्दी ही अपलोड कर दिया जाएगा। हालाँकि लास्ट ईयर की जो नोटिफिकेशन थी उसमें भी यही कहा गया था, लेकिन सिलेबस अपलोड नहीं किया गया। ये लोग क्या करते हैं, जो नेट का सिलेबस है, नेट के सिलेबस को ही बेस मानते हैं, और ये अगर सिलेबस अपलोड कर भी देंगे तो वो डिट्टो कॉपी होगी किसकी, नेट के सिलेबस की। इसलिए आप सिलेबस का वेट नहीं कीजिए, आपको नेट के सिलेबस को क्या है, नेट के सिलेबस को ही आपको फॉलो करना है, क्योंकि उसी को ये लोग आ, फाइनल मान के चलते हैं कि वहीं से आपका क्वेश्चन पेपर सेट किया जाएगा। तो अब बात करते हैं Political Science को कैसे हम स्टडी करें, कौन सा वो मेथड हम यूज़ करें कि 100% सक्सेस हमें मिले, टॉप लिस्ट में हम लोग चले जाएँ, वो हम कैसे कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे तीन स्टेजेस आपको मैं बता रहा हूँ, तीन स्टेप आपको मैं बता रहा हूँ। इन तीन स्टेप के अंदर आप, आपने अपनी स्टडी करनी है। स्टेप वन, स्टेप वन में क्या रहेगा आपका, स्टेप वन में रहेगा आपका पी वाई क्यू। कोई भी क्वेश्चन पेपर या फिर कोई भी पेपर आप देने वाले हैं तो उसका क्वेश्चन पेपर आपके लिए इंपॉर्टेंट रहता है, ताकि आपको लगे कि आपको ये पता लगे कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में किस प्रकार के पैटर्न को फॉलो किया गया, या फिर पहले पीजीटी का जो पेपर हुआ था उसमें किस तरीके के क्वेश्चन आते थे और किस तरीके से उसमें बदलाव आ रहा है। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का ये जो मेरा कोर्स है उसके अंदर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आपके लिए प्रोवाइड किए गए हैं। लगभग 1980 के बाद के क्वेश्चन पेपर पीजीटी के आपके लिए प्रोवाइड किए गए हैं, नाइनटीन एटीज़ के बाद के। तो इसमें क्या है, पी वाई क्यू आपको कौन कौन से देखने हैं। पहला तो देखना है पीजीटी का, एचपीपीएससी या फिर हिमाचल प्रदेश पीजीटी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आपने देखने हैं जो कि आपको प्रोवाइड किए गए हैं। अब इसमें क्या होता है, आप दो तरीके से इसको कर सकते हैं। पहला, आप कोई बुकलेट मार्केट से खरीदिए और वहाँ पे उन पेपर्स को देने की कोशिश कीजिए। आपने बुक खरीदी है, एक कोरा कागज़ आपने लेना, एक से लेके सौ तक आपने गिनती लिखी और उसको, उस पेपर को इस तरीके से सॉल्व करने की कोशिश करनी जैसे कि आप पेपर दे रहे हैं। वो एक तरीके से मॉक टेस्ट हो जाता है आपका, ठीक है। तो पीजीटी का पीवाईक्यू, इसके साथ साथ आपको दूसरा देखना पड़ेगा एचपी सेट, क्योंकि पीजीटी का जो पेपर सेट करते हैं, ठीक है, वो सेट का पेपर भी वही लोग सेट करते हैं हिमाचल में, ठीक है, एचपीपीएससी में जिन्होंने पीजीटी का पेपर सेट किया है, एचपी सेट का भी वही सेट करते हैं। और इनका जो माइंड सेट होता है पेपर सेटर का, वो एचपी सेट के पेपर से भी पता लग जाता है और पीजीटी से भी पता लग जाता है, ठीक है। ये पहला, दूसरा एचपी सेट, पीवाईक्यू, और तीसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट जिसको किसी भी हाल में इग्नोर आप नहीं कर सकते हैं वो है नेट के previous year question paper. NET के पीवाईक्यू आपको देखने पड़ेंगे, अच्छे से आपको स्टडी करने पड़ेंगे। और इसके साथ आपने क्या करना है, फॉर एग्जाम्पल आप 2002 का कोई क्वेश्चन पेपर देख रहे हैं नेट का, उसमें 100 क्वेश्चन है। 100 क्वेश्चंस में से जैसे आपने मॉक के तौर पे उसको दिया और उसमें से आपको लग रहा है कि मेरे को 40 क्वेश्चंस आते नहीं हैं, उनका मुझे पता नहीं था, तो उन्हें आप नोट डाउन कर सकते हैं, ठीक है, नोट डाउन कर सकते हैं उसका आंसर के साथ उस क्वेश्चन को और उसका आंसर, ताकि आपको क्या है वो जो क्वेश्चन जो आपको नहीं आता है उसको आप अच्छे से पक्का करने की वहाँ से कोशिश कर सकते हैं। तो क्या करना है आपको, नोट्स बनाने हैं। लेकिन अब इसमें प्रॉब्लम क्या रहती है पी वाई क्यू में, अगर आपने किताब खरीद भी ली वहाँ पे डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन नहीं होती या फिर अच्छे से वो समझाए नहीं होते हैं। उसका एकमात्र सॉल्यूशन जो मेरे पास है वो है वीडियोज। वीडियो आपने क्या है प्रीवियस क्वेश्चन पेपर की वीडियोस देख लेनी है, पी वाई क्यू की क्या है आपको वीडियोस देख लेनी है, और वीडियोस पी वाई क्यू की कुछ वीडियोस अपलोड की गई है क्वालिटी एंड फैक्ट्स एप्लीकेशन पर, वो नेट की भी है, सेट की भी है और साथ में असिस्टेंट प्रोफेसर की भी है और इसके साथ साथ पीजीटी की भी है। और ये जो मेरा कोर्स है क्वालिटी एंड फैक्ट्स एप्लीकेशन पर, वहाँ पर भी ये वीडियो मिलेगी और वीडियो में क्या है डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन होती है, तो वो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प कर सकती है, ठीक है। तो स्टेप वन आई होप आपको समझ आ गया होगा। आपने पी वाई क्यू देखने हैं, तीन पी वाई क्यू देखने हैं और इसको आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं अगर आपको 100% सक्सेस चाहिए। और यहाँ पे सक्सेस बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है क्योंकि जो ये रिक्रूटमेंट है तीन या चार साल बाद आती है, तो आगे तीन चार साल का वेट ना करना पड़े, इसलिए आपको मेहनत तो पूरी करनी ही पड़ेगी। स्टेप टू की अब यहाँ पे बात करते हैं। स्टेप टू में आपने क्या करना है, कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी आपको लेनी पड़ेगी। कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी आपको होनी चाहिए। कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी का क्या मतलब है, फॉर एग्जांपल नेट का आपके पास टेन यूनिट्स है, नेट के आपके पास टेन यूनिट्स है और हर यूनिट में जो टॉपिक लगे हैं, जो सिलेबस लगा है, उसके बारे में आपको डिटेल में पता होना चाहिए कि कौन सा सिलेबस है, ठीक है, सिलेबस के अंदर कौन सा टॉपिक है, टॉपिक कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप उसको आसानी से कोरिलेट कर पाए कि उस टॉपिक से हैं। तो सबसे पहले क्या है, कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी से पहले आपको सिलेबस के बारे में अच्छे से पता होना चाहिए कि क्या-क्या सिलेबस में लगा हुआ है, ठीक है। तो टेन यूनिट्स हमारे पास है और टेन यूनिट्स का यूनिट वन ले लेते हैं, पॉलिटिकल थ्योरी। पॉलिटिकल थ्योरी का फॉर एग्जांपल पहला ही टॉपिक आपको लग जाता है लिबर्टी। तो लिबर्टी क्या होती है, नेगेटिव लिबर्टी क्या होती है, पॉजिटिव लिबर्टी क्या होती है, ठीक है, पर्सनल लिबर्टी क्या होती है, या फिर आप कह सकते हैं सामुदायिक लिबर्टी क्या होती है, इंडिपेंडेंस और लिबर्टी में क्या अंतर है, ये क्या होता है, ये एक प्रकार से कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी होती है। तो कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी आपको कहाँ से आएगी, कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी आपको आएगी बुक्स, बुक्स पढ़कर, बुक्स के साथ साथ आप वीडियो से भी आपको आ सकती है। और बुक्स में क्या होता है, बुक्स में आपको क्या है, डिटेल में स्टडी करना पड़ता है, ठीक है। वीडियो में ये रहता है कि आपको एक आइडिया लग जाता है, आपका जो एक मैपिंग होती है माइंड की या फिर टॉपिक की जो मैपिंग होती है, एक जो ब्रॉड आइडिया आपको लग जाता है कि इस टॉपिक में क्या है, इसको कैसे अप्रोच करना है, इसमें क्या-क्या पूछा जा सकता है, वो आपको वीडियो से पता लग सकता है। इसके साथ साथ आप बुक्स पढ़ सकते हैं या फिर आप नोट्स से भी कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी ले सकते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे अगला ही क्वेश्चन आपका बनता है कि कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी अगर हमने लेनी है तो कहाँ से हम बुक्स को खरीदें या फिर कौन सी बुक्स हमको पढ़नी पड़ेगी। तो पहला ही जो यहाँ पे लोग बोलते हैं कि हम लोगों के पास ये राजेश मिश्रा है या फिर अरिहंत है, क्या इनसे काम बन जाएगा? राजेश मिश्रा या अरिहंत है तो ये गाइड बुक्स है, ये कोई रेफरेंस बुक नहीं है। यहाँ से आपका काम नहीं बनने वाला है, क्योंकि यहाँ से हद से हद मैं कहता हूँ पंद्रह से बीस क्वेश्चन आ सकते हैं। यहाँ से तो दस भी नहीं आएँगे अरिहंत से, राजेश मिश्रा से फिर भी बीस प्रश्न आने की उम्मीद है, अरिहंत से तो दस भी नहीं आएँगे। ये बिल्कुल भी इनफ नहीं है। आपको मैं ये सजेस्ट करूंगा, आपको यूनिट वाइज, यूनिट वाइज आपको क्या है, किताबें पढ़नी पड़ेगी। एक किताब से आपकी बात नहीं बनेगी। टेन यूनिट्स है तो कम से कम आपको टेन बुक्स पढ़नी पड़ेगी। कम से कम आपको कितनी किताबें पढ़नी है, दस किताबें पढ़नी है और हर यूनिट की रेफरेंस किताब आपको पढ़नी पड़ेगी। या इसके अलावा सॉल्यूशन क्या है, मेरे कोर्स के अंदर नोट्स आपको प्रोवाइड किए गए हैं, तो एक यूनिट के लिए कम से कम पांच किताबों का प्रयोग किया गया है एक यूनिट के नोट्स बनाने के लिए, ठीक है। एक टॉपिक के लिए पांच किताबें, वो भी रेफरेंस किताबें यूज की गई है। तो लगभग दस यूनिट के लिए कम से कम पचास किताबों का मटेरियल आपको मेरे नोट्स के अंदर मिल जाएगा। तो वो एक प्रकार का सॉल्यूशन तो आप उसको कह सकते हैं, लेकिन अगर आप खुद से किताबें पढ़ते हैं और किताबें पढ़ने के बाद उसके नोट्स बनाते हैं तो वो मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके लिए रहेगा और वहाँ से आपकी कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी हो जाएगी। तो स्टेप वन पी वाई क्यू, इसको बिल्कुल भी आपने नहीं भूलना है, इसको करना है हर हाल में। दूसरा आपको क्या करना है, कॉन्सेप्ट आपको पढ़ने हैं और कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी आपको लेनी है। स्टेप थ्री के अंदर आपने क्या करना है, स्टेप थ्री के अंदर आपका रहेगा रिवीजन, ठीक है। स्टेप थ्री के अंदर आपका रहेगा रिवीजन। आपने जितने भी नोट्स बनाए हैं उनका रिवीजन आपको करना है। क्या आपने नोट्स लिए हैं या नोट्स आपने बनाए हैं, दोनों का रिवीजन आपको करना पड़ेगा। और रिवीजन आप कैसे कर सकते हैं वो आपको स्टेप थ्री के अंदर मैं बताऊंगा।
स्टेप थ्री, रिवीजन का जो तरीका होता है वो क्या होता है और कैसे आपने रिवीजन करना है। सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने जो कॉन्सेप्चुअल नोट्स या बनाए हैं उसको आपने क्या करना है, उसको वन लाइनर में कन्वर्ट करना है। कॉन्सेप्चुअल नोट्स को क्या है, वन लाइनर में कन्वर्ट करना है। फॉर एग्जाम्पल, आप सबसे पहला टॉपिक आपका है, आप पढ़ रहे थे लिबर्टी के बारे में, ठीक है, तो वहां पे एक क्वेश्चन आ जाता है लिबर्टी में ही, two concept of liberty, two concept of liberty, ये किताब किसने लिखी, ठीक है, टू कॉन्सेप्ट ऑफ लिबर्टी, तो ये, ये इस, ईसाई बर्लिन ने ये किताब लिखी है। तो ये एक प्रकार का क्या है, आपके जो कॉन्सेप्चुअल नोट्स थे उससे ये एक वन लाइनर निकल के आया, टू कॉन्सेप्ट ऑफ लिबर्टी, आगे आपने लिख दिया ईसा बर्लिन। उसके बाद आ गया ऑन लिबर्टी, एक किताब लिबर्टी के अंदर ऑन लिबर्टी भी आएगी, ऑन लिबर्टी, ऑन लिबर्टी के आगे ये किसने लिखी है, जे एस मिल ने। लिबर्टी से रिलेटेड फॉर एग्जांपल किसी भी टॉपिक से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन आपको लगता है ये बन सकते हैं, वो किताबों से हो सकते हैं, वो कोटेशन से हो सकते हैं, उनको क्या है आपने वन लाइनर में कन्वर्ट कर लेना है। जैसे कि अभी मैंने खुद के जितने भी नोट्स मैंने बनाए हैं उनको वन लाइनर में कन्वर्ट किया, तो 5000 वन लाइनर मेरे पास है, 1000 एडिशनल आने वाले हैं, तो 6000 वन, वन लाइनर में मैंने कन्वर्ट किया है। क्या कन्वर्ट किया है, 6000 वन लाइनर क्वेश्चन में मैंने आज तक मैंने जो कुछ भी पढ़ा प्लस टू से लेकर जो नोट्स मैं बनाता था P H sorry P H D level तक लगभग 8-10 सालों के जो नोट्स है उनको मैंने क्या है वन लाइनर में कन्वर्ट किया, जो भी मैंने पढ़ा, तो 6000 के आसपास क्वेश्चन बनते हैं। और अब मैं क्या करूंगा, रिवीजन के लिए मैं डिटेल नोट्स नहीं पढ़ूंगा। जैसे मेरे 1700 पेजेस के आसपास नोट्स है, तो 1700 पेजेस को जब रिवाइज आप करोगे तो आपका बहुत ज़्यादा टाइम वहाँ पे लग जाएगा। लेकिन जब मैं वन ला-, वन लाइनर को पढ़ूंगा तो वहाँ पे कितने हैं, केवल 250 पेजेस पढ़ना। अब 1700 पेज पढ़ना और 250 पेजेस पढ़ना, दिन रात का अंतर यहाँ पे है। तो 250 पेजेस को मैं 5 बार भी रिवाइज कर सकता हूँ। 1700 पेजेस को जहाँ पे मैं एक बार ही रिवाइज कर पाऊँगा, वहाँ पे 250 पेजेस को मैं कम से कम 5 बार रिवाइज कर सकता हूँ। और यहाँ पे जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होते हैं वहाँ पे वन लाइनर बड़े इंपॉर्टेंट सिद्ध होते हैं। तो वन लाइनर में आपने अपने सारे नोट्स को कन्वर्ट कर लेना है और वन लाइनर को आपने साइंटिफिकली पढ़ना है। वन लाइनर को साइंटिफिकली कैसे पढ़ते हैं, फॉर एग्जांपल आपने ये क्वेश्चन 1 2 3 4 5 ऐसे ऐसे करके आपके 1 से लेके 100 क्वेश्चंस को आपने याद करने की कोशिश करना है। तो पहली रीडिंग में क्या है, आपने क्वेश्चन नंबर 1 को पढ़ा, वो आपको समझ आ गया, अच्छे से समझ आ गया, आपको पता है कि इस क्वेश्चन को किसी भी हाल में नहीं भूला जा सकता है, उसको आपने रेड पेन से टिक कर लेना है। कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जिन जो आपको याद ही नहीं हो रहे हैं, उनको आपने बिल्कुल भी टिक नहीं करना है। पहली रीडिंग, दूसरी रीडिंग, तीसरी रीडिंग, अगर फिर भी आपको याद नहीं हो रहा है, उन क्वेश्चंस को क्या है आपने अलग से नोट डाउन कर लेना है।
और जो क्वेश्चन आपको याद हो गए उनको टिक करते रहना है। ऐसे करते करते क्या होगा, जैसे आपके 5000 प्रश्न हैं, लास्ट तक आपके सिर्फ 500 ही प्रश्न ऐसे बनेंगे जो आपको अच्छे से याद नहीं हुए हैं। 4500 प्रश्न आपके पक्के हो गए हैं और जिनको आपने टिक किया है उनको दोबारा ना पढ़ने का क्या फ़ायदा है। आपके 250 पेजेस थे, 250 पेजेस में से केवल 50 ही पेजेस के ऊपर आपको फोकस करना है। आपके 200 पेजेस की जो एक्स्ट्रा मेहनत है, फालतू की मेहनत है, जो आपको याद हो चुके हैं उनको पढ़ने की, वो वहाँ पे वेस्ट नहीं होने वाली है। तो ये आपका बेस्ट मेथड है। आप अगर इस टाइप से स्टडी करते हैं, मैं आपको गारंटी देता हूँ कि आप अच्छे से अचीव कर लोगे अपना गोल। और इसी मेथड को मैंने यूज किया था, मैं 3 बार ऑल इंडिया टॉपर रह चुका हूँ नेट जेआरएफ का, 3 बार ऑल इंडिया टॉपर रह चुका हूँ, एमफिल का भी मैं टॉपर रह चुका हूँ जो एंट्रेंस था, पीयू का मैंने दिया था, मैं सेकंड टॉपर था, और पब्लिक एड के अंदर जेआरएफ निकाल दिया, Political Science के अंदर आ, 3 बार ऑल इंडिया टॉपर जेआरएफ, 6-7 नेट है, सेट है। तो मैंने हमेशा यही मेथड यूज़ किया है। ये मेथड जब मैं इस मेथड में जब मैं सक्सेस हो सकता हूं तो आप क्यों नहीं हो सकते हैं, आप भी आसानी से हो सकते हैं। और इसके साथ साथ अगर आप लोग अच्छे से प्रिपरेशन करना चाहते हैं, आप quality and facts application download कर सकते हैं। वहाँ पे कॉन्सेप्चुअल साथ साथ फैक्चुअल कोर्स, दोनों कोर्स एक ही कोर्स के अंदर मर्ज आपको मिलेंगे, जिसकी कॉस्ट लगभग अगर मिला के हम चले तो दस हज़ार से ऊपर जाती है। कॉन्सेप्चुअल फैक्चुअल, उसमें नोट्स आपको मिल रहे हैं, उसमें मॉक टेस्ट आपको मिल रहे हैं, दस हज़ार की कॉस्ट से ऊपर जाती है, जो कि आपको मात्र तीन हज़ार के आसपास आपको ये पूरा का पूरा कोर्स मिल जाएगा। और अब बात आती है कि एग्ज़ाम कब होगा, एग्ज़ाम कब होगा। अब देखिए, ये चला है अक्टूबर, फॉर्म फिल करने की लास्ट डेट है तेरह नवंबर, तो पेपर किसी भी हाल में नवंबर में तो नहीं होगा, दिसंबर में भी नहीं होगा, जनवरी और फेब की आपको छुट्टी होती है। जैन और फेब में हिमाचल ऑलमोस्ट बंद रहता है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन बंद रहते हैं जनवरी और फरवरी में। तो यहाँ पे एक महीना आपको नवंबर का मिल गया, दूसरा आपको दिसंबर का मिल गया, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी। अब अगर ये पॉसिबल नहीं है कि मार्च में एग्जाम होगा, किसी भी हाल में ऐसा नहीं लग रहा है कि मार्च में एग्जाम होगा, लेकिन अगर मार्च में एग्जाम हो भी जाता है तो भी आपके पास कितने आ, कितना टाइम बचता है? आ, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, पाँच महीने। अगर मार्च में पेपर हो जाता है तो पाँच महीने। अगर मार्च में पेपर नहीं होता है तो अप्रैल और मई के अंदर जनरल इलेक्शन होने वाले हैं, यानी छः सात, तो आपका पेपर कहाँ टल गया? जून तक, आठ महीने। लेकिन ये मान के आप चलो कम से कम आपके पास पाँच महीने तो है।
पाँच महीने तो है ही है, और अगर जनरल इलेक्शन की वजह से एग्ज़ाम पोस्टपोन होता है, आगे टल जाता है, तो कम से कम अभी आपके पास आठ से नौ महीने हैं। इन आठ से नौ महीने को अगर आप अच्छे से यूटिलाइज करते हैं तो आप इस पेपर को इजीली क्वालिफाई कर सकते हैं। तो ये एक डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन वीडियो थी नोटिफिकेशन के बारे में, किस तरीके से आपने अपनी स्टडी करनी है उसके बारे में। आपको अगर कोई डाउट है, आप मुझसे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर nine eight one six eight nine seven six nine seven पर मैसेज कर सकते हैं। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, आप इस पे मैसेज कर सकते हैं, आपको उसका रिप्लाई मिल जाएगा। आप नोट्स या फिर वीडियो कोर्स के बारे में डिटेल में इंफॉर्मेशन चाहते हैं तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। So thank you friends, thanks for watching.